आज मैं बनाने वाली हूँ आलू के चिप्स वाले पकौड़े। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आजकल तो हर जगह बारिश हो रही है, लगातार एक हफ्ते से बारिश बंद ही नहीं है, तो कुछ ना कुछ चटपटा खाने का मन ही करता है। तो आज हम बना रहे हैं आलू के चिप्स वाले पकौड़े। तो इसके लिए यहाँ पे तीन आलू हमने लिया है और इसको हमने एक प्लेट में रख लिया है और इसको अभी हमें छील करके काटना है। तब तक हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं जो हमें डालना है इसमें। तो एक प्लेट लेते हैं, इसमें हमने लहसुन डाल दिया है। लहसुन को हमने छील करके नहीं डाला है, ऐसे ही लहसुन बीस पच्चीस कली हमने ली है, उसको डाल दिया है। अब इसमें हम डाल दे हैं लाल मिर्च, थोड़ा तीखा चटपटा रहता है तो ज़्यादा टेस्ट आता है पकौड़े का। तो यहाँ पे दस मिर्च के करीब हमने डाल दिया लाल मिर्च। यहाँ पे एक चौथाई चम्मच हम जीरा डाल देते हैं। अब इसमें हम डालते हैं खड़ा धनिया। बस इतना ही हमें इसमें डाल करके इसको हमें पीस लेना है। थोड़ा सा दरदरा ही रहेगा, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं रहेगा। और फिर जो ये आलू है इसको हम अभी छील लेते हैं। तो आलू को हमने मीडियम साइज़ के ही रखे हैं, बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं रखे हैं क्योंकि पकौड़े थोड़ा मीडियम साइज़ के बनेंगे तो अच्छे रहेंगे। तो यहाँ पे इसी तरह से जितना भी आलू है, तीन आलू है, उसको हमें छील लेना है। और छीलने के बाद यहाँ पे हमने इसको धुल करके और जिस प्लेट में हमें इसे रखा है उसमें पानी भी हमने डाल लिया है। पानी रहेगा तो आलू जो है काले नहीं पड़ेंगे। अब हम लेते हैं चक्कू और एक आलू लेते हैं और इसको पतला पतला चिप्स के टाइप के काटते जाते हैं। अगर आपके पास ग्रेटर हो चिप्स काटने वाला तो आप उससे भी काट सकते हैं, मेरे पास नहीं है तो यहाँ पे हम इसको चक्कू से ही काट रहे हैं। कट जाता है ईजिली, थोड़ा सा मोटा हो रहा था लेकिन कट जाता, पक गया था। थोड़ा समय लगता है, जब हम इसके पकौड़े बनाते हैं तो थोड़ा सा समय लगता है। इसी तरह से आलू के चिप्स हमें सभी आलू के काट करके रख लेते हैं, इतने में ढेर सारा बन जाएगा। और इसमें थोड़ा सा अब हम और पानी डालते हैं। पानी डाल करके आलू को रखेंगे तो आलू काले नहीं पड़ेंगे। तब तक आलू को पानी में हम रहने देते हैं। और देखिए थोड़ा पतला पतला कटा है। फिर एक हम बर्तन लेते हैं और इसमें हम डालते हैं बेसन। जितना आपको बेसन बनाना हो तो यहाँ पे 200 ग्राम के करीब हमने बेसन लिया है। इसमें अब हम डाल देते हैं नमक स्वाद अनुसार, फिर डालते हैं हल्दी एक चौथाई चम्मच, और फिर इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा गरम मसाला एक चौथाई चम्मच ही, और थोड़ी सी हींग को डाल देते हैं। तो हींग से इसका फ्लेवर भी आएगा और पाचन के लिए भी बहुत सही है। यहाँ पे थोड़ी सी अजवाइन हम लेते हैं और हाथ से क्रश करके डाल देते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे भुने हुए जीरा का पाउडर एक चुटकी के करीब, और उतना ही इसमें हम डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर। फिर मसाले को बेसन में अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे चम्मच से हम घुमा करके अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो मसाले हैं अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें हम पानी डाल करके इसका घोल तैयार कर लेते हैं। थोड़ा थिक सा ही घोल हम बनाएंगे तो ये भी चम्मच से इसको हम मिक्स करते हैं और थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और अच्छे से बैटर को मिलाते जाएंगे। यहाँ पे चम्मच इसको हम फेंट रहे हैं। अब इसमें थोड़ा सा और पानी डाल देते हैं, चम्मच को हम साफ़ कर लेते हैं। फिर हम लेते हैं जिससे बेसन को अच्छी तरह से फेंटा जाता है वो हम लेते हैं।
है, उसको हम लेते हैं और इसको फिर हम फेंट लेते हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं जो हमने मसाला दरदरा पीस करके रखा है, उसको डाल देते हैं। इससे इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है, बहुत ही तीखा चटपटा बनता है। बस इसमें और कोई भी चीज़ नहीं डालना है। और फिर इसको हाथ से हम घुमा घुमा करके इसको फेंट लेते हैं। बेसन को जितना ही हम फेंटेंगे, उतना ही जो पकौड़े हैं बहुत ही फ्लफी बनेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा इसका बैटर पतला हो गया तो इसमें थोड़ा सा बेसन दो चम्मच करीब और हमने डाल दिया है और बेसन को अच्छी तरह से फेंट लेते हैं। और अब इसको क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे चावल का आटा। यहाँ पे चार या पाँच बड़े चम्मच, छोटे चम्मच मतलब आटा हम डाल देते हैं चावल का, जिससे हमारे पकौड़े जो है ना फूलने के साथ साथ बहुत क्रिस्पी भी बनेंगे। तो चावल का आटा डालने के बाद भी इसको अच्छी तरह से हम फेंट लेते हैं दो मिनट के लिए। तो कम से कम दस मिनट तक हमने बेसन को फेंट रखा है और इसको अब फेंटने के बाद रखते हैं पाँच मिनट के लिए। तब तक गैस पे हम चढ़ाते हैं कढ़ाई और उसमें हम डालते हैं तेल। तो यहाँ पे हमने सोयाबीन ऑयल डाल दिया है और तेल को हम गर्म होने देते हैं। तब तक तेल गर्म हो रहा है, तब तक बेसन को एक बार और फेंट लेते हैं। यहाँ पे देखिए बेसन को एक बार और हम फेंट लेते हैं चार पाँच घुमा करके। और फिर जो आलू के हमने चिप्स काट रखे हैं उसको एक एक करके बेसन में हम डालते जाएँगे। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा पानी में हम धुलते जा रहे हैं और बेसन में डालते जा रहे हैं। तो एक बार में हम कम से कम सात से आठ डाल देते हैं बेसन में, ताकि बार बार निकालना नहीं पड़ेगा। तो उस डायरेक्ट बेसन में डाल करके केवल डिप करके हमें डालना रहेगा। तो यहाँ पे देखिए जितना आलू में डालना है एक बार में उतना हमने इसमें डाल दिया है। फिर चम्मच से इसको ऊपर से बेसन से कोट कर देते हैं और तेल खूब गर्म है तो इसको अब हम डालते जाएँगे। तो हाथ से डाल रहे हैं, चम्मच से क्या ज़्यादा मोटा हो जाए एक साइड का बेसन अच्छे से नहीं पड़ेगा, तो हाथ से इसको हम एक एक करके एक बार में सात आठ पकौड़े हम डाल देते हैं। इसको गैस की फ्लेम को मीडियम करके हमें सेकना है, जिससे कि आलू जो है ना थोड़ा सा बीच बीच में कहीं कहीं मोटा है तो वो अच्छी तरह से पक जाएगा अंदर से बाहर तक। यहाँ पे हमने चक्कू लिया है, चक्कू से पकौड़े जो है उसको किनारे किनारे कर दिया। पकौड़े जो है साथ में चिपक गए थे तो उसको अलग अलग कर दिया है। जब एक साइड से दो मिनट में पक जाएगा तो इसको हम दूसरी साइड पलट देते हैं ताकि दूसरी साइड भी सिक जाए। और इसी तरह से इस पकौड़े को हमें सेक लेना है। इस तरह से आप लोग इस बारिश के मौसम में आलू चिप्स के पकौड़े बनाइए, बड़े बच्चे सभी को पसंद आने वाली ये रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी लगती है चटनी के साथ। तो यहाँ पे देखिए पकौड़े जो हैं अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। इसको हम लेते हैं झन्नी और निकाल लेते हैं। देखिए जो पकौड़े हैं फूले फूले भी हैं और अंदर से बाहर तक पके हुए हैं और क्रिस्पी हैं। तो एक बार में झन्नी में हमने निकाल लिया ताकि जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल हो निकल जाए। फिर इसी तरह से दूसरी बार भी हम पकौड़े डाल देते हैं। इसी तरह से जितना भी आलू के चिप्स हमने काट रखे हैं उसके पकौड़े हमें बना लेना है। और यहाँ पे देखिए सभी मज़ेदार से पकौड़े बन करके रेडी हैं। तो इसको हम प्लेट में डालते हैं। तो इस बारिश के मौसम में चटपटा क्रिस्पी पकौड़े आप लोग ट्राई करें और हमारे वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। तो यहाँ पे देखिए बन करके इसको सारा हमने प्लेट में डाल लिया है, बन करके रेडी है। साथ में हमने लाल मिर्च और लहसुन नमक की गीली वाली चटनी बनाई है, जो आप अगर दुकान पे खाते हैं तो साथ में चटनी ज़रूर देते हैं, इसके साथ बहुत ही टेस्टी पकौड़े लगते हैं। तो वही हमने बनाई है। और यहाँ पे मैं एक तोड़ करके दिखा रही हूँ तो देखिए बहुत ही क्रिस्पी है और अंदर से बिल्कुल जो आलू है पक गए हैं। तो।